नमस्कार, मैं हूं वंशिता शर्मा। स्वागत है आप सभी का divyahimachaltv में। जाहिर है मैं आपको बताएंगे देश, दुनिया और अपने आसपास की कुछ ऐसी खबरें जिनके बारे में आपको अवश्य पता होना चाहिए। इसके साथ दिव्य हिमाचल समाचार पत्र में आज क्या कुछ मुख्य छपा है इस पर भी नजर डालेंगे और कुछ रोचक भी आपको बताएंगे। आइए करते हैं कार्यक्रम की शुरुआत। सबसे पहले नजर डालेंगे अंतर्राष्ट्रीय खबरों पर। उत्तर कोरिया के तानाशाह किम जोंग, उनका एक और सितम सामने आया है। उन्होंने अपने पिता किम जोंग इल की जयंती पर हजारों लोगों को कड़कड़ाती ठंड में खड़ा रखा। किम का खौफ इतना था कि कड़कड़ाती ठंड में देश के लोगों को खड़े होकर भाषण सुनने को मजबूर होना पड़ा। लोग माइनस पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड पर आधा घंटा बिना दस्ताने व टोपी पहने भाषण सुनते रहे। यही नहीं, कई कलाकारों को इस जमा देने वाली सर्दी में ठंडे पानी के अंदर उतरकर परफॉर्म भी करना पड़ा। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। सत्ता में आने से पहले पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने नया पाकिस्तान बनाने की बात कही थी, लेकिन ये सब अब हवाई महल की तरह लग रहा है। इन सब के चलते पाकिस्तान में महंगाई बढ़ने की आशंका है। पाकिस्तान ने एक साल पहले सऊदी अरब से करीब 300 अमेरिकी डॉलर करोड़ का कर्जा लिया था, जिसे अब पाकिस्तान को वापस करना होगा। ये कर्जा हर तिमाही में चार फीसदी ब्याज की दर पर लिया गया था। अब इसका सीधा असर पाकिस्तान की आर्थिकी पर पड़ेगा। इसके अलावा ब्रिटेन के रक्षा मंत्रालय ने रूस यूक्रेन संकट पर एक बड़ा खुलासा किया है। उन्होंने एक मैप के जरिए बताया है कि रूस आखिर किस तरह से यूक्रेन पर बिना चेतावनी के हमला कर सकता है। सेना ने उन सात प्रमुख जगहों को शेयर किया है जिसका इस्तेमाल क्रेमलिन सेना पहले चरण में यूक्रेन पर हमला करने के लिए कर सकती है। अधिकारियों का कहना है कि रूस ने महत्वपूर्ण सैन्य मौजूदगी बनाए रखी है जो बिना किसी चेतावनी के हमला कर सकता है। राष्ट्रीय खबरों की बात करें तो हरियाणा में करोड़ों रुपए की चोरी मामले में आरोपी आईपीएस धीरज सेतिया को कोर्ट ने भगौड़ा करार दिया है। आईपीएस धीरज सेतिया की जमानत रद्द होने के बाद जिला अदालत ने उसे भगौड़ा घोषित किया है। 20 अगस्त 2021 को आईपीएस अफसर के खिलाफ 50 लाख की चोरी का मामला दर्ज हुआ था। इसके साथ बिहार के मधुबनी रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म पर खड़ी एक ट्रेन में भीषण आग लग गई है। ये आग कैसे लगी, फिलहाल इसकी जानकारी नहीं मिली है, लेकिन राहत की बात यह है कि ट्रेन खाली थी, यानी किसी पैसेंजर के हताहत होने की कोई खबर नहीं है। समाचार एजेंसी एएनआई के मुताबिक ये आग प्लेटफॉर्म पर खड़ी स्वतंत्रता सेनानी एक्सप्रेस में लगी है। ये ट्रेन जयनगर से दिल्ली के बीच चलती है। इसके बाद बागी नेताओं के खिलाफ कार्रवाई की चेतावनी दे चुकी ममता बनर्जी एक्शन मोड में आ गई हैं। सीएम बनर्जी ने पहले ही 27 फरवरी को होने वाले निकाय चुनाव में पार्टी उम्मीदवारी की चेतावनी जारी की थी। उन्होंने चुनाव से नाम वापस नहीं लेने की स्थिति में कार्रवाई की बात कही थी। खबर है कि पार्टी नेतृत्व ने कई नेताओं को निष्कासित कर दिया है।
अब रुख करते हैं राज्य की खबरों की ओर। चंबा भरमौर नेशनल हाईवे पर शुक्रवार देर रात एक पिकअप के खाई में गिर जाने से इसमें सवार दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई है। जानकारी के अनुसार शुक्रवार रात भरमौर से लाहल की ओर जा रहा पिकअप सुंकुदी टापरी के समीप अनियंत्रित होकर 100 मीटर नीचे थल्ला रोड पर जा गिरा। परिणाम स्वरूप वाहन चालक अनिल कुमार और अनीश कुमार की मौके पर ही मौत हो गई। इसके साथ ही प्रदेश में आबकारी एवं कराधान विभाग के तीन निरीक्षकों को निलंबित कर दिया गया है। इन तीनों के कार्य में अनियमितताएं पाई गई हैं। इसके बाद ये निर्णय लिया गया है। निलंबित किए गए तीनों निरीक्षकों में एक हमीरपुर जबकि दो कांगड़ा जिला से संबंध रखते हैं। इन निरीक्षक को नियमित रूप से जांच की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। विभागीय जांच में सामने आया है कि तीनों ने तय ड्यूटी को पूरी तरह से नहीं निभाया। अब इस मामले में आबकारी एवं कराधान विभाग की ओर से जांच भी बैठाई गई है। इसके बाद हिमाचल प्रदेश में बारिश व बर्फबारी को लेकर मौसम विभाग की ओर से बीते दिनों जारी किए गए पूर्वानुमान में अब थोड़ा बदलाव आया है। पहले जहां मौसम विभाग ने ऊपरी क्षेत्रों में 21 फरवरी तक बारिश और बर्फबारी के आसार जताए थे, तो वहीं अब प्रदेश में 21 फरवरी तक मौसम साफ रहेगा, जबकि 22 फरवरी को प्रदेश में बारिश और बर्फबारी का आसार है। आइए अब नजर डालते हैं आज के दिव्य हिमाचल समाचार पत्र पर। गद्दारी के आरोप में हिमाचली अफसर गिरफ्तार। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की टीम ने शुक्रवार को himachal से आईपीएस अधिकारी अरविंद दिग्विजय नेगी को प्रतिबंध लश्कर ए तोयबा आतंकी समूह के एक ओवरग्राउंड वर्कर को गुप्त दस्तावेज लीक करने के आरोप में गिरफ्तार किया है। बहुत ही बड़ी खबर ये है, प्रमुखता से स्थान इसे हमारे समाचार पत्र में मिला है, यहाँ आप इसे पढ़ सकते हैं। अहमदाबाद में 2008 में हुए बम धमाकों के दोषियों को 13 साल बाद सजा सुनाई गई है। गुजरात की विशेष अदालत ने इस सीरियल बम ब्लास्ट के 38 दोषियों को सजाए मौत दी है, वहीं 11 लोगों को आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड की ओर से सेकेंड टर्म व फाइनल परीक्षाओं के लिए दसवीं जमा दो की फाइनल एग्जाम डेट शीट जारी कर दी गई है। इसके साथ ही एसओएस के तहत आठवीं दसवीं जमा दो की डेट शीट भी जारी की गई है। अब 10 दिनों में सुझावों पर विचार कर डेट शीट में बदलाव भी किया जा सकेगा। विस्तार से ये खबर हमारे समाचार पत्र में पढ़ें। संपादकीय पृष्ठ की बात करेंगे, इसमें क्षेत्रवाद के सपने इस विषय पर लेख छपा है। क्षेत्रवाद के तिलक और तलवार पर himachal में हर बार आसन बदल जाते हैं, लेकिन हस्तियां खुद को चमकाने की रंजिश में प्रदेश में कई कोने खड़े कर देती हैं। विकास के मरहले पर उड़ते कबूतरों की गवाही में जश्न की सारी तैयारियां पिछले कई चुनावों को ठग रही हैं, लेकिन himachal का सियासी आचरण हर बार अपनी सर्कस के अंजाम को झुठलाता रहा है। आगे का लेख आप स्वयं जाकर जरूर पढ़ें। इसके अलावा भरत डोगरा का लेख गैर बराबरी को गायब मानता बजट, आदित्य कंसल का लेख भुखमरी और कुपोषण का समाधान और इसके अलावा भी कई रोचक लेख हैं, आप इन्हें जरूर पढ़ें।
अब आपके लिए कुछ हट के जानकारियां लाए हैं जिन्हें सुनकर आपको निश्चित रूप से बहुत अच्छा लगेगा, तो सुनिए। अंकुरित लहसुन को अपनी डाइट में शामिल करें। अंकुरित लहसुन में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और डाइटरी फाइबर भरपूर मात्रा में मौजूद होता है। साथ ही इसके एंटीऑक्सीडेंट तत्व शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में मदद करते हैं। वहीं ताजे लहसुन के बजाय पुराने यानी अंकुरित लहसुन में एंटीऑक्सीडेंट अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, इसलिए एक्सपर्ट्स भी अंकुरित लहसुन खाने की सलाह देते हैं। इसके अलावा तेज पत्ता, ये एक ऐसा मसाला है जो ज्यादातर भारतीय घरों में कुकिंग में इस्तेमाल किया जाता है। तेज पत्ते में औषधीय गुण भी भरपूर होते हैं। इसमें copper, potassium, calcium, magnesium, selenium और आयरन पाया जाता है, जो कि कई बीमारियों को दूर रखने में और उनसे लड़ने में शरीर को हेल्प करता है। तो आप तेज पत्ते को भी अपनी डाइट में जरूर शामिल करें। इसका काढ़ा बनाकर भी आप पी सकते हैं। जाहिर है मैं आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मिलेंगे कल कुछ नई जानकारियों के साथ। तब तक बने रहिए divyahimachaltv के साथ। नमस्कार।